दोस्तों देख सकते हैं मेरे mobile phone में दोनों में whatsapp ओपन है और सेम चैट है, देख सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं सेम बिल्कुल चैट है। और देख सकते हैं यहाँ पे हम थ्री डॉट पे क्लिक करें और सेटिंग में जाते हैं और यहाँ पे भी थ्री डॉट पे क्लिक करके सेटिंग में जाते हैं। बिल्कुल सेम whatsapp है आप जैसा कि देख पा रहे हैं, ठीक है। ऐसा मैंने कैसे किया दोनों mobile में आ, एक ही whatsapp कैसे यूज कर रहा हूँ आपको सारा कुछ बताता हूँ, ठीक है। तो आए दोस्तों सीख लेते हैं कि एक mobile number से हम कैसे do phone में whatsapp चलाएंगे। तो एक phone में तो आपका ऑलरेडी whatsapp बना ही है, उसी सेम नंबर से दूसरे phone में बनाना चाहते हैं तो दूसरे वाले phone में ना आप whatsapp को डाउनलोड कर लीजिएगा गूगल प्ले स्टोर से। डाउनलोड करने के बाद ओपन करिएगा तो यहाँ पर देखिए जब यहाँ पे mobile number मांगेगा, यहाँ पे जब अपना भाषा आप दे देते हैं, यहाँ पे बैक आते हैं हम भी भाषा देखिए एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करके जैसे आप आगे आते हैं तो mobile number मांगता है। तो ऊपर तीन बिंदु है, इस तीन बिंदु पे आपको क्लिक करना है और देखिए लिंक और डिवाइस का मेरे में ऑप्शन आ रहा है और इसी में क्लिक करके हम अभी कनेक्ट करके दिखा देंगे, बट हो सकता है आप में ऑप्शन नहीं आ रहा हो। तो ये ऑप्शन कैसे आएगा आइए मैं आपको बताता हूँ। आपका phone किसी भी कंपनी का हो, आपको अपने mobile phone के सेटिंग में जाना है, ठीक है। जब आप सेटिंग में आ जाएंगे ना तो यहाँ पर ऊपर या नीचे कहीं एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन होगा, या तो आपके phone में अबाउट सेक्शन का ऑप्शन होगा, या तो my phone का सेक्शन होगा, उसी पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, लेकिन यहाँ पर जब नीचे आप आएंगे ना तो एक ऑप्शन होगा बिल्ड वर्जन के नाम से एक ऑप्शन होगा बिल्ड वर्जन, इसी पे क्लिक करना है। चार पाँच बार क्लिक करना है ऐसे। तो जब चार पाँच बार क्लिक करेंगे तो आप में डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। देखिए लिख रहा है you are now are developer. तो आप इसी में जब डेवलपर ऑप्शन आप में ओपन हो जाए तो देख सकते हैं मेरे में डेवलपर इनेबल हो चुका है, ठीक है। और हम अब क्या करेंगे, यहाँ से बैक आ जाएंगे, ठीक है। अब बैक आ जाएंगे। अब हमें क्या करना है, कहाँ से डेवलपर हमारा ऑप्शन मिलेगा, जब हम स्लाइड करेंगे यहाँ पे नीचे की तरफ तो देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे इस तरह से। सिस्टम का एक ऑप्शन है, लेकिन हम ना डेवलपर मिले तो यहाँ पे सर्च बार में हम लिखेंगे डी ई वी ई, ठीक है, या डी ई वी मतलब डेवलपर आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। जैसे आप लिखेंगे देख सकते हैं आ चुका है डेवलपर ऑप्शन सिस्टम वाले में, ठीक है। तो हम डेवलपर ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे इसी पे। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे तो बहुत सारे ऑप्शन हमें देखने को मिल जाएंगे, जैसे आप देख पा रहे हैं। इसी में आपको स्लाइड करते हुए चले आना है, ठीक है, नीचे की तरफ स्लाइड करते हुए नीचे की तरफ चले आइए, ठीक है, बिल्कुल नीचे। और यहीं पर एक सेटिंग आपको करना होगा, मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। और इसमें आप आ जाइए बिल्कुल नीचे की तरफ और एक ऑप्शन है स्मॉलेस्ट विथ का ऑप्शन है, इसी पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। और एक स्क्रीनशॉट एक पेज का ले लीजिएगा, क्योंकि इसे दोबारा से फिर आके यही सेटिंग करना होगा। तो मेरा तीन सौ साठ है, मुझे याद है, नहीं अगर आपको नहीं याद है तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और यहाँ से इसको हम पाँच सौ करेंगे, ठीक है, पाँच सौ करके ओके कर दिया, बस यहाँ से डन हो गया। हम यहाँ से बैक आ जाएंगे ठीक है, और बैक आ जाएंगे, ठीक है। और बैक आने के बाद जैसे अब हम अपने व्हाट्सएप पे जाएंगे और यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, थ्री डॉट पे तो लिंक और डिवाइस का ऑप्शन आ जाएगा। यहीं पे आपको ट्रिक लगाना है। अब हम लिंक और डिवाइस पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे हमारे में कोड जनरेट हो जाएगा और दूसरे वाले phone में जो हम whatsapp बना रखे हैं ना, उसमें हम आ जाएंगे। और यहाँ पे देखिए, और थ्री डॉट का ऑप्शन है, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, लिंक डिवाइस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिंक और डिवाइस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से अपना फिंगरप्रिंट लगाएं तो फिंगरप्रिंट नहीं तो पैटर्न है तो पैटर्न दे दीजिएगा। और इस कोड को किसी तरह से आपको स्कैन कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ से इस कोड को स्कैन कर लेता हूँ। तो मैंने स्कैन कर लिया, ठीक है। जो कोड यहाँ पे दिख रहा था इस वाले phone में स्कैन कर लेना है। आपके सामने मैं लाइव हूँ जैसा आप देख पा रहे हैं, और सभी का सभी चैट उसमें चला जाएगा और सेम वही आईडी इसमें भी लॉगिन हो जाएगी और दोनों phone में चलने लगेगी। आपको मैं लाइव दिखाने वाला हूँ, ठीक है। आप इस तरह से लाइव बने रहिए, आपको सारा कुछ अच्छे से सिखा दूंगा। और दोस्तों पूरा सेम का सेम चैट हूबहू ना इसमें आ जाएगा। इंटरनेट थोड़ा आपका तेज़ होना चाहिए। देखिए यहाँ पे अब मेरा स्टार्टिंग हो रहा है, ठीक है। और इस तरह से स्टार्ट हो गया और पूरा चैट देख लीजिए दोस्तों, मैच करवा लीजिए, पूरा का पूरा सेम चैट है, ठीक है। अब आइए मैं, अ, पुराना वो सेटिंग में वापस जाके उसको सही भी तो करना है। अब जब इस तरह से आपका कार्य हो जाए तो दोबारा से अपने mobile phone के सेटिंग में वहीं पर चले जाइए जहाँ से आप आए हैं, ठीक है। और यहाँ पे सर्च बार में सर्च कर लीजिए, और सर्च बार में सर्च करिए डी ई भी, अभी डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा। तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। डेवलपर ऑप्शन आ गया, इसी पे क्लिक कर लेंगे और सेम उसी सेटिंग पे चलेंगे जहाँ से हम आए थे, सबसे आखिरी में था लगभग। अ, यहाँ पे नीचे आते हैं और दोस्तों यहाँ पर, अ, यहीं पे एक ऑप्शन था जिसका नाम मैंने आपको बताया ही था, अभी मैं आपको लाइव दिखा भी दे रहा हूँ क्या नाम था उसका, ठीक है। और देखिए स्मॉलेस्ट विथ के नाम से ऑप्शन था, इसी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे 360 इसे फिर कर देंगे और ओके कर देंगे, ठीक है। और हमारा बिल्कुल अब पहले की तरह हो जाएगा अपना phone, ठीक है। और हमारा whatsapp भी इनेबल हो जाएगा, आपको लाइव में दिखाना चाहूँगा। अब हम ऐसे बैक आ जाते हैं, हमारा सेटिंग हो रहा है और सेटिंग यहाँ पे डन हो गया, ठीक है। देखिए whatsapp में आ गए और हमारा अब whatsapp पहले की तरह हो गया, चलने लगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। दोस्तों बाय बाय।